हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए JO 817 में कुल कितने पद हैं और किस किस विभाग में वो रहने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि दो दिन पहले सुप्रीम कोर्ट से इसकी जो है फाइनल जो डिसीज़न है उसका आ चुका है। अब ये जो भर्ती है आपके अठारह पदों पर इंक्लूड होगी, लेकिन जब ये भर्ती निकली थी इसमें कितने पद एडवर्टाइज थे और किस किस विभाग में ये पद एडवर्टाइज थे तो आपको ये पता होना चाहिए। आपने ये जब डीवी दी होगी तो आपने प्रेफरेंस फिल भी की होगी कि किस विभाग में कितने पद हैं। तो चलिए आज में आज इसमें देखते हैं हम किस किस विभाग में इसमें कितने पद रहने वाले हैं। जैसा कि इसमें आप देख सकते हैं कि इसका जो पे बैंड रहता है JOA IT का पाँच हज़ार नौ सौ दस से लेकर बीस हज़ार दो सौ प्लस साढ़े उन्नीस सौ रुपये का आपको ग्रेड पे दिया जाता है। और इसमें आप देख सकते हैं जे ये जो है JO 817 जब ये भर्ती निकली थी आपकी 2020 की है 817। आप इसमें देख सकते हैं कि वेरीज इसमें बहुत से डिपार्टमेंट दिए गए हैं, लगभग 70 से 80 इसमें डिपार्टमेंट रहने वाले हैं। जैसा कि जो फर्स्ट इसमें डिपार्टमेंट है वो है फिशरीज डिपार्टमेंट, जिसमें आपकी 15 पोस्ट रहने वाली है। और हॉर्टिकल्चर जो डिपार्टमेंट है उसमें दो, और इलेक्शन डिपार्टमेंट में आठ पोस्टें आपकी रहने वाली है, और स्टेट ऑडिट में आपकी दो रहने वाली है, और HPPSC जो अब ख़त्म हो चुका है उसमें ये पांच पोस्टें इसमें इसकी रहने वाली थी। तो आप इसमें और देख सकते हैं कि जो इलेक्ट जो इलेक्ट्रिक इंस्पेक्टरेट है उसमें चार पोस्टें रहने वाली है, इकोनॉमिक एंड स्टैटिस्टिक्स इसमें तीन पोस्टें रहने वाली है, और टेक्निकल एजुकेशन जो डिपार्टमेंट रहता है इसमें आपके 59 पद है, और स्टेट कॉरपोरेटिव जो मिल्क प्रोड्यूसर्स फेडरेशन है उसमें आपके तेरह पद रहने वाले हैं, और HP state council for child welfare में आपके दो पद रहने वाले हैं, और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में आपके तीन पद रहने वाले हैं, और प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी में आपके तीन हैं, और फॉरेंसिक सर्विसेज में आपके दो है, और डिविजनल कमिश्नर शिमला यानी कि डीसी ऑफिस में आपके तीन पद रहने वाले हैं, और एनवायरमेंटल साइंस एंड टेक्नोलॉजी के आपके तीन पद रहने वाले हैं, और जनरल इंडस्ट्री कॉरपोरेशन लिमिटेड के आप में नौ पद आपके रहने वाले हैं, प्रिजनर करेक्शनल सर्विसेज के आपके सात पद रहने वाले हैं, लैंग्वेज कल्चरल के आपके पास तीन रहने वाले हैं, और वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में आपके पास 42 पद रहने वाले हैं, और जल शक्ति विभाग जो कि हिमाचल का एक गवर्नमेंट का अपना विभाग है जिसमें आपके पास 41 पद रहने वाले हैं, और पंचायती राज विभाग में आपके 14 पद रहने वाले हैं, और सक्षम गुड़िया बोर्ड जो कि सेक्रेटरीट में ही इसका ऑफ जो एक ब्रांच है इसका एक पद रहने वाला है। यूथ एंड सर्विसेज के आपके आठ पद हैं, और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन धर्मशाला के दो पद रहने वाले हैं, और रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी के पाँच पद रहने वाले हैं, और सेटलमेंट ऑफिस में एक पद रहने वाला है जो कि शिमला में रहने वाला है।
कांगड़ा में रहने वाला है। और जो नेक्स्ट है टाउन एंड प्लानिंग प्लानिंग इसमें आपके 19 पद रहने वाले हैं। बद्दी बरोटीवाला नालागढ़ डेवलपमेंट अथॉरिटी के तीन पद रहने वाले हैं। लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट के आपके पास 39 पद रहने वाले हैं और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में आपके 45 पद रहने वाले हैं। और आपके पास टूरिज्म एंड सिविल एविएशन के 12 पद हैं और अर्बन डेवलपमेंट वेरिजेस जो आपके पास नगर पंचायत म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होते हैं, उसमें आपके पास 27 पद रहने वाले हैं और ट्राइबल डेवलपमेंट के आपके पास तीन पद हैं और HP building and other construction worker workers welfare board के आपके पास बारह पद रहने वाले हैं। और जो नेक्स्ट है HP building and other construction worker worker welfare board, इसमें आपके पास बारह पद रहने वाले हैं। और प्रोसिक्यूशंस जो डिपार्टमेंट आपके पास रहता है, इसमें आपके ग्यारह पद रहने वाले हैं। डीसी कुल्लू में आपके पास ये ये आठ के करीब पद रहने वाले हैं। और HP state handicraft handloom corporation में तीन पद रहने वाले हैं। इंडस्ट्री डिपार्टमेंट में सात है। एचपी स्टेट यूथ बोर्ड में एक है। एचपी स्पोर्ट काउंसिल में एक है। और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन शिमला में आपके पास सत्रह पद रहने वाले हैं। और हिप्पा, आप, हिप्पा में आपके छः पद रहने वाले हैं। रेवेन्यू रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन में तीन पद रहने वाले हैं और डिविजनल कमिश्नर मंडी में एक पद है और अर्बन डेवलपमेंट में एक पद है। और आपके पास empowerment of SC OBC minority उसमें आपके पास 28 पद रहने वाले हैं और हायर एजुकेशन में आपके पास सबसे ज़्यादा पद 390 पद रहने वाले हैं, जिसमें आपके स्कूल, कॉलेजेस जितने भी आते हैं हिमाचल प्रदेश में, वहाँ आपकी यहाँ स्कूलों में ज्वाइनिंग हो सकती है, जहाँ जहाँ भी ये वैकेंट पोस्ट पोजीशन है और सबसे ज़्यादा 390 के करीब पोस्ट आपके पास हायर एजुकेशन में है। और उसके बाद आपके पास डीसी सिरमौर में है, जिसमें 24 पद है और ट्रांसपोर्ट में तीन पद हैं, रूरल डेवलपमेंट में पंद्रह पद हैं और एडवाइज़र प्लानिंग में छः पद हैं और food and civil supply consumer affair में पंद्रह पद हैं और ट्रेजरी अकाउंट्स लॉटरी डिपार्टमेंट में चालीस पद हैं और कॉरपोरेशन में आपके पास दो है और डीसी शिमला में आपके पास पंद्रह पद रहने वाले हैं और हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर जिसमें कि आपके पास जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उसमें आपके 92 पोस्ट जो है JOA IT की रहने वाली है और आयुर्वेदा जो डिपार्टमेंट रहता है, आयुष विभाग आयुर्वेदा डिपार्टमेंट में आपके पास ये सत्रह पद JOA IT के रहने वाले हैं और एडवोकेट जनरल का जो ऑफिस रहता है वहाँ पर तीन पद आपके रहने वाले हैं। तो इस प्रकार से जो टोटल 1133 जो पहली एडवर्टाइजमेंट निकली थी उसमें आपके पास ये 1133 पद कॉन्ट्रैक्ट बेसिस बेसिस पर फिल होने थे, लेकिन और रेगुलर बेसिस पर जो आपके पद फिल होने थे जो कि एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट पर रहने वाले हैं, जिसमें कि आपके टोटल ये ट्वेंटी सेवन पोस्ट जो है रेगुलर बेस पे भरे जाने हैं। तो टोटल जब आपकी 2020 में एडवर्टाइजमेंट निकली थी उसमें 1160 पद आपके फिल होने थे, लेकिन उसके बाद जो है गवर्नमेंट द्वारा एक कॉरिजेंडम निकाला गया था, जिसमें कि लगभग जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं कि गवर्नमेंट द्वारा जो कॉरिजेंडम निकाल करके इसमें 500 पद और ऐड किए गए थे। तो जो 500 पद इसमें ऐड किए गए थे तो पदों की संख्या जो है सतारह सौ छप्पन हो चुकी थी। आप इसमें देख सकते हैं कि JOA IT और इसमें कितने कितने पद इसमें ऐड किए गए थे, तो इसमें ऐड करके ये सतारह सौ छप्पन हो चुके थे। और उसके बाद आपको एक और कॉरिजेंडम मिला था, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि इसमें लगभग आपके जो है 113 पद और इसमें ऐड हुए थे। 113 पद ऐड होने के बाद जो है आप इसमें देख सकते हैं कौन कौन से डिपार्टमेंट में ये पद ऐड हुए थे। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं कि डेप्यूटी कमिश्नर सोलन में आठ हुए थे, डायरेक्टरेट पुलिस में सत्रह और टेक्निकल जो एजुकेशनल वोकेशनल दो उसमें रहे थे, हिमुडा में तेरह और HP state agriculture marketing board में नौ और पंचायती राज में एक पद और कॉरपोरेटिव जो सोसाइटी रहती है उसमें पैंतीस पद और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में इक्कीस पद और एक सौ तेरह के करीब इसमें पद और ऐड हुए थे। तो इन पदों की जो संख्या हो गई थी जो जो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट में वो कुल मिलाकर हो गई थी आठ सौ सत्रह में अठारह सौ नवहत्तर यानी कि eight one eight six nine हो गई थी। लेकिन बाद में कॉरिजेंडम निकाल करके दो पदों को इसमें से डिडक्ट कर दिया गया था। तो अब आपके पास बचते हैं अठारह सौ सतासठ पदों पर अब ये भर्ती कंक्लूड होने वाली है। तो अब आपने देख लिया कि इसमें लगभग सत्तर के करीब आपके पास डिपार्टमेंट है जिसमें ये पद फिल होने वाले हैं। तो जनरल के जो है इसमें लगभग आपके पास सात सौ पद रहने वाले हैं, जो ये आपके दो पद यहाँ से कम हो चुके हैं जनरल के। तो आपके जनरल के जो है सात सौ पद आपके फिल होंगे और ईडब्ल्यूएस के दो सौ इकसठ पद रहने वाले हैं। और उसके बाद जो है general ward of freedom fighter के ट्वेंटी फोर है, एससी के तीन सौ तिरपन है और एससी बीपीएल के फिफ्टी फोर रहने वाले हैं और SC ward of freedom fighter के तेरह और एससी एक्स सर्विसमैन का एक है और एसटी के आपके पास सत्तर पद रहने वाले हैं। और आपके पास ओबीसी यूआर के लगभग तीन सौ चार पद आपके फिल होने वाले हैं और OBC ward of freedom fighter के सिक्स रहने वाले हैं। तो ये लगभग आपके इतने पद रहने वाले हैं। तो आपको पता है कि जो इसकी कट ऑफ टाइपिंग के लिए गई थी तो वो थर्टी एट पॉइंट फाइव जो है जनरल कैटेगरी की रही थी और अदर कैटेगरी जैसे कि ओबीसी की थर्टी थ्री रही थी और एससी की थर्टी सिक्स के करीब ये रही थी। तो आप इसमें दे सकते हैं। इसके बाद मैं आपके लिए कट ऑफ के ऊपर इसकी भी एक वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें आपको पता लगेगा कि कितनी कट ऑफ आपकी टाइपिंग के लिए गई थी और आफ्टर टाइपिंग आपके डीवी के लिए कितनी कट ऑफ गई थी। तो ये आपके लिए मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा। तो आप इसमें अपने पदों को दे सकते हैं कि इसमें लगभग आपके किस किस डिपार्टमेंट में कितने पद रहने वाले हैं। तो इसमें लगभग आपके सेवेंटी से ज़्यादा जो डिपार्टमेंट थे आप इसमें दे सकते हैं। इसमें लगभग फिफ्टी नाइन के करीब ये डिपार्टमेंट थे, लेकिन बाद में कुछ पोस्टें इसमें ऐड हुई थी, जिससे कुल मिलाकर इसमें सेवेंटी फोर के करीब जो डिपार्टमेंट हो गए थे। तो इसमें आप देख सकते हैं और अपनी कब कब ये पोस्टों को कॉरिजेंडम करके ऐड किया गया है। तो ये अठारह सौ सतासठ पदों पर ही ये भर्ती कंक्लूड होगी। तो आप इस वीडियो में अपने डिपार्टमेंट वाइज पोस्टों को देख सकते हो कि किस किस विभाग में कितने कितने पद रहे होंगे। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।